हेलो गाइस, तो समय आ चुका है बोर्ड एग्ज़ाम का, कुछ ही घंटे बाकी हैं, कुछ ही समय बाकी है आपका फर्स्ट इंग्लिश का पेपर। आपका पेपर चार मार्च को है। तो एग्ज़ाम से एक दिन पहले जो दिन होता है, कुछ घंटे होते हैं एग्ज़ाम से पहले के, वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं एक स्टूडेंट के लिए, क्योंकि उसको इसी घंटों में, इसी पूरे एक दिन में रिवीजन करना होता है पूरे साल का, कि उसने उस सब्जेक्ट के लिए कैसी तैयारी की है पूरे साल भर में। सो आज मैं आपको कुछ टिप्स बताऊंगा, जिसे मैं गोल्डन टिप्स बोल रहा हूँ इंग्लिश के पेपर के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखो, जो सबसे पहला टिप है, ये इंग्लिश के पेपर से तो नहीं, बट आपका फर्स्ट पेपर है, दो साल बाद आप ऑफलाइन एग्ज़ाम दे रहे हो तो उससे रिलेटेड है। और जिनका प्रीलियम वगैरह नहीं हुआ था, प्रीलियम ऑनलाइन हुआ था, उनके लिए तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक टिप है। देखो, आपके मन में बहुत सारे डाउट आएंगे, जैसे कि क्वेश्चन पेपर मिलने के बाद उस पर अपना रोल नंबर कहाँ पर लिखना है, वर्ड में कहाँ पर लिखना है, ऐसे बहुत सारे डाउट आएंगे कि सिग्नेचर कहाँ पर करना है। सो जो भी ऐसा छोटा मोटा कुछ भी डाउट होना, वो टीचर से ही पूछो। बहुत लोग क्या करते हैं कि अपने दोस्त से, बाजू वाले से पूछेंगे कि ये बता कैसे करना है, ये कहाँ पर लिखना है। तो भाई उससे क्यों पूछने का, टीचर जब वहाँ पर है तो टीचर से ही पूछो ना। इसलिए जो भी छोटा मोटा आपके मन में डाउट आएगा, तुरंत टीचर से, जो भी इन्विजिलेटर आपका वहाँ पर है रूम में, आपके क्लास में, उससे पूछ लेने का। टिप नंबर टू है, पेपर मिलने पर उसे साइड में रख दो। देखो, जैसे आपको क्वेश्चन पेपर मिलेगा दस पंद्रह मिनट पहले, तो उसे आप पढ़ने मत बैठो, उसे साइड में रख दो। अगर आप उसे पढ़ने बैठोगे तो आपको कुछ ऐसे क्वेश्चन समझ लो दिख गए जो आपको थोड़ा अलग लगे, आउट ऑफ सिलेबस लगे, आपको समझ में ना आए, तो आपको टेंशन हो जाएगा कि यार ये क्वेश्चन कहाँ पर आ गया, इसे तो मैंने देखा ही नहीं था। सो आप बार बार उसके बारे में ही सोचोगे और आपका सारा ध्यान वहीं पर जाएगा। इसलिए क्वेश्चन पेपर मिलने के बाद आप उसे पढ़ना मत, उसे देखना मत। और ख़ास तौर पर अगर आपकी तैयारी अच्छे से नहीं हुई है, थोड़ी तैयारी हुई है या फिर उस लेवल की तैयारी हुई नहीं है, तब और ये महत्वपूर्ण हो जाता है कि आप क्वेश्चन पेपर मिलने के बाद उसे पढ़ो ना, उसे साइड में सिंपली रख दो। फिर जैसे आपका टाइम होगा, ठीक है, टीचर बोलेगा लिखने के लिए, तो आप लिखना स्टार्ट कर देने का और लिखते जाने का। पहले क्वेश्चन पेपर पढ़ना मत। टिप नंबर थ्री, देखो आप अपने साथ घड़ी मत ले जाना। ये सिर्फ इंग्लिश के लिए ही नहीं, बाकी के जितने भी सब्जेक्ट के पेपर हैं उनके लिए एप्लीकेबल है कि आप घड़ी मत लेकर जाओ। वहाँ पर जो टाइम होता है वो टीचर आपको बताता रहता है और क्लास में घड़ी भी लगा रहेगा, तो आपको घड़ी ले जाने की ज़रूरत है नहीं, क्योंकि इससे आपका जो ध्यान है वो बार बार घड़ी की तरफ जाएगा और देखोगे कि यार यार मैंने तो अभी एक पेज लिखा और यहाँ पर आधा घंटा चला गया, पंद्रह मिनट चला गया, बीस मिनट चला गया। सो आपके मन में फिर से टेंशन क्रिएट होते रहेगा, सोचोगे कि टाइम ख़त्म हो रहा है बहुत जल्दी जल्दी और मैं लिख नहीं पा रहा हूँ। इसलिए आप घड़ी लेकर मत जाना अपने साथ रूम में, सेंटर पर। टिप नंबर फोर है, never leave, create your own and self response question. तो देखो, आपका प्रोज सेक्शन, उसके बाद पोइट्री सेक्शन, तो सेक्शन टू में एक ऐसा आता है आपका चार पांच लाइन का एक टॉपिक पर आपको पोएम बनाने का होता है। तो बहुत लोग क्या करते हैं, उसे छोड़ देते हैं क्योंकि उन्हें आता नहीं है किसी टॉपिक पर अपने से खुद से पोएम बनाने का। सो आप देखो, उसको छोड़ना मत, एक लाइन कुछ भी लिख देना। अगर मान लो आपका नेचर पर दिया है तो नेचर के बारे में एक आध लाइन लिख दो, कुछ भी लिखा वहाँ पर, ब्लैंक मत लिख, ब्लैंक मत रखना।
ब्लैंक रखोगे तो बहुत आपका वहाँ पर अच्छा नहीं दिखेगा, आपका इंप्रेशन डाउन होगा टीचर के सामने, पेपर चेक करने वाले के सामने। सो जो भी ऐसा क्वेश्चन आता है उसे छोड़ना मत। और सेल्फ रिस्पॉन्स का क्वेश्चन तो खास करके, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को ऐसा लगता है कि सेल्फ रिस्पॉन्स में जो डाइजेस्ट में आंसर था वही लिखना है। देखो सेल्फ रिस्पॉन्स का मतलब होता है कि आपका आंसर वहाँ पर क्या है, आपका थॉट क्या है। तो वहाँ पर आप कुछ भी लिखो अपने मन से, वो सही ही होने वाला है, बस उसका कुछ मीनिंग होना चाहिए। तो सेल्फ रिस्पॉन्स का क्वेश्चन और जो मैंने अभी बोला कि create your own imagination, so वो वाला कभी क्वेश्चन छोड़ना मत। तो इमेजिनेशन वाला इतना कि इतना श्योर नहीं है कि वो आएगा, ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि दो लाइन दिया रहेगा और दो लाइन अपने से बनाकर लिखना होगा, या फिर ऐसा आएगा कि चार पांच लाइन का एक पोएम छोटा सा आपको बनाना होगा एक किसी टॉपिक पर। तो टिप नंबर फाइव है अप्रिसिएशन के लिए। तो देखो जो अबाउट दी पोएम फर्स्ट वाला एक पॉइंट होता है, आपको अबाउट दी पोएट यानी कि पोएट के बारे में लिखना होता है। तो बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, अबाउट दी पोएट में सिर्फ पोएट का नाम लिखते हैं। जैसे कि मान लो आ गया इंडियन वीवर, तो बहुत लोग क्या करेंगे सिर्फ सरोजनी नायडू ये लिख देंगे। तो सिर्फ आपको नाम नहीं लिखना है, उनके बारे में एक लाइन का कम से कम इन्फॉर्मेशन लिखना है कि वो क्या थे। सो आप ऐसा लिख सकते हो, Sarojini Naidu she is an Indian poet and government of Uttar Pradesh state. So ऐसा एक दो लाइन आपको उनके बारे में इंफॉर्मेशन लिखना है, तभी आपको वहाँ पर एक मार्क्स मिलेगा। नहीं तो आप खाली उनका सिर्फ नाम लिखोगे पोएट का तो सिर्फ आपको आधा ही मार्क्स मिलेगा। इसलिए वहाँ पर पोएट के नाम के साथ साथ उनका एक दो लाइन का इंट्रोडक्शन भी लिख देने का अबाउट दी पोएट इस पॉइंट वाले में। टिप नंबर सिक्स है राइटिंग स्किल के लिए। देखो राइटिंग स्किल में टोटल चार सब क्वेश्चन रहते हैं, A B C D. A में तीन रहेंगे, बी में तीन और सी में तीन, डी में तीन। तीन में से आपको कोई एक लिखना होता है। मान लो ए में ऐसा गया है फिल्म रिव्यू, उसके बाद ईमेल राइटिंग और रिपोर्ट राइटिंग या फिर अपील राइटिंग। तो तीन दिया है, आपको कोई एक लिखना है, तो सिर्फ कोई एक ही लिखो, तीनों लिखते मत बैठो, दो लिखते मत बैठो। बहुत लोग ऐसा सोचते हैं कि मुझे सब आ रहा है तो मैं दोनों लिखूंगा, तीनों लिखूंगा, तो ऐसा नहीं करना है। आप सिर्फ एक ही लिखो, जितना पूछा गया है उतना ही लिखो, ऑप्शन का भी लिखते मत बैठो। उसके बाद आपको एक और बताना था राइटिंग स्किल में। देखो जैसे कि ईमेल राइटिंग होता है और अपील राइटिंग होता है, तो ईमेल और अपील राइटिंग को हमेशा बॉक्स में लिखा जाता है, बॉक्स बना के, क्योंकि ईमेल देखो, ईमेल मतलब क्या होता है, इलेक्ट्रॉनिक मेल। आप फ़ोन में जो मेल भेजते हो उसको हम ईमेल बोलते हैं। सो ईमेल हमेशा बॉक्स में रहता है और अपील राइटिंग वो भी हमेशा बॉक्स में लिखा जाता है। याद रखना, ईमेल राइटिंग और अपील राइटिंग के लिए बॉक्स बनाकर लिखना, तभी आपको वहाँ पर मार्क्स मिलेगा। बॉक्स नहीं बनाते हो तो आपका आधा मार्क्स वहाँ पर चल जाएगा। अपील राइटिंग में तो खास करके बॉक्स जो है वो बहुत ज़रूरी है, तो अपील राइटिंग में बॉक्स बनाकर आप लिखना अच्छे से। और हाँ गाइस, एक और बात बताना चाहता हूँ इंटरव्यू क्वेश्चन के लिए। देखो इंटरव्यू वाले क्वेश्चन चार मार्क्स के लिए आते हैं, तो बहुत लोग क्या करते हैं, चार मार्क्स यानी कि चार लाइन का, चार लाइन लिखना होगा, चार क्वेश्चन लिखने होंगे, तो ऐसा नहीं होता है।
आपका चार मार्क्स का इंटरव्यू आता है, यानी कि आपको कम से कम सात मीनिंगफुल क्वेश्चन तो लिखने ही हैं। चार मार्क्स का है तो मतलब चार लाइन ऐसा नहीं, आपको सात कम से कम मीनिंगफुल क्वेश्चन बनाने होते हैं वहाँ पर। सो, देखते हैं आगे टिप नंबर सेवन है नोवेल सेक्शन के लिए। देखो नोवेल सेक्शन सोलह मार्क्स का आने वाला है, बहुत सारे लोग डर गए होंगे और अभी एग्ज़ाम से कुछ दिन पहले, कुछ घंटे पहले सिर्फ नोवेल के बारे में सोच रहे होंगे कि बाकी सब तो हो गया लेकिन नोवेल कैसे होगा, नोवेल में पूरा मार्क्स मेरे को सोलह मार्क्स मिलेगा कि नहीं। तो देखो नोवेल के बारे में आप मत सोचो और ये सोचो कि नोवेल में भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आने वाला है, एमसीक्यू, सब बड़े क्वेश्चन नहीं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी है आपका, जो उसमें नोवेल में सब क्वेश्चन ए है और चार मार्क्स के लिए ऑब्जेक्टिव रहेगा 4.1 पर। सो उसमें क्या करो आप, 4.1 जो आपका हिस्ट्री ऑफ नोवेल है उसका नोट्स बनाओ, जितने भी बुक्स वगैरह हैं उसको किसने लिखा था, उसका राइटर कौन था, उसका एक नोट्स बना लो, क्योंकि 4.1 में से वैसे ही क्वेश्चन आने वाले हैं कि इस पर्टिकुलर बुक को, स्टोरी को, नॉवेल को किसने लिखा था। और ख़ास करके उसमें ये दिया है कि राजमोहन वाइफ बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने लिखा था, जो कि इंडिया का फर्स्ट नोवेल था इंग्लिश लैंग्वेज में। तो ये वाला जो क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट है, एमसीक्यू में या फिर मैच द फॉलोइंग में आ सकता है कि राजमोहन वाइफ किसने लिखा था या फिर बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने कौन सा बुक लिखा था, या फिर ऐसे भी आ सकता है कि इंडिया का फर्स्ट इंग्लिश नॉवेल कौन सा था, तो उसका आंसर आएगा राजमोहन वाइफ लिखा था बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय। सो ए लाइन को आप याद कर लो, इसलिए मैंने इसे स्लाइड में इंक्लूड किया है। सो ए वाले लाइन को याद कर लो और 4.1 का ऐसे ही तैयारी करना है कि आपको उसको उसका नोट्स बनाना है, कौन सा बुक किसने लिखा है, उसके राइटर का नाम और बुक का नाम। उसके बाद 4.2 3 4 उसका आप देखो, आपके पास टाइम तो अभी है नहीं, पूरा लेसन पढ़ते बैठोगे तो बहुत टाइम चल जाएगा और कुछ समझ में नहीं आएगा, इसलिए आप 4.2 3 4 का क्या करो, इसका ब्रेनस्टॉर्मिंग का क्वेश्चन अच्छे से कर लो, उतना आपके लिए इनफ होगा इस टाइम में। सो, बाकी सब तो देखो आप खुद पर भरोसा रखो, भगवान पर भरोसा रखो, सब कुछ अच्छा ही होगा। बेस्ट ऑफ लक आपकी आने वाली एग्ज़ाम्स के लिए।